Road fight एक ऐसी प्रॉब्लम है जो आपके साथ कभी भी पेश आ सकती है, इसीलिए आज हम सीखने वाले हैं पांच ऐसी किक्स जिसे आप रोड फाइट में इस्तेमाल करके अपना बचाव कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें। अगर कोई आपको अटैक करने आता है तो सबसे आसान और पावरफुल अटैक ये है कि आप उसके नी पर किक करें, जिससे उसका नी इंजर्ड हो जाएगा या वो डिसबैलेंस होकर ज़मीन पर गिर जाएगा। हमेशा अपने ब्लॉक के साथ साथ उसके बॉडी के वीक पॉइंट्स पर अटैक करना है, जिसमें सबसे ज़्यादा वीक पॉइंट लोअर पॉइंट है। अगर आप अपनी पूरी फोर्स के साथ उसके लोअर पॉइंट पर अटैक करेंगे तो वो क्रिटिकल कंडीशन में जा सकता है। मगर ख्याल रखिएगा, कहीं प्रैक्टिस में ही आप अपने पार्टनर को क्रिटिकल कंडीशन में ना भेज दें। फ्रंट किक एक ऐसी किक है जिसे आप जितना ज़्यादा पावर से करेंगे सामने वाले को उतना ही हर्ट होगा। और अगर आपको ये किक करने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में जाके माई गेरी वाले लिंक पर क्लिक करें और मेरी वीडियो को वॉच करें। अगर आप मेरी वीडियो देखकर martial arts सीख रहे हैं तो ये किक की टेक्निक आपके लिए है। अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो आपने अपनी फुल स्पीड के साथ उसके अटैक से पहले उसके फेस पर किक करनी है। इस किक से प्लेयर अनकॉन्शियस हो सकता है, जिससे आप अक्सर एम एम ए या यू एफ सी के अंदर भी देखते हैं। अगर आप किक की प्रैक्टिस करते हैं तो ये टेक्निक आपके लिए है। आप नोट करें कि जब कोई राइट पंच करता है तो उसका राइट फेस खाली होता है, जहां पे आप कोई भी अटैक कर सकते हैं। और इस सिचुएशन में सबसे बेस्ट अटैक है ओरा मवाशी। आप अपनी बॉडी को टर्न करते हुए उसके फेस पे ओरा मवाशी मारें, जिससे वो गिर सकता है या वो अनकॉन्शियस हो सकता है। जैसे कि आपने एम एम ए और यू एफ सी के अंदर देखा होगा, जब कोई टर्न करके किक मारता है किसी के फेस पे तो ज़्यादातर वो नॉकआउट हो ही जाता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई वीडियो में एक नए ट्रेनिंग सेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।